हेलो ट्रेडर्स, आई होप आज का भी दिन आप सभी लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन बीता होगा, क्योंकि आज भी मैक्सिमम Intraday स्टॉक में हम लोगों ने टारगेट को अचीव किया है। आज के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला Intraday स्टॉक था बर्जर पेंट्स। इसके अंदर हम लोग देख सकते हैं कि स्टार्टिंग में ही हम लोग को बहुत ही शानदार ब्रेकआउट देखने का मौका मिला था और ये बहुत ही सक्सेसफुली हमारे सारे टारगेट्स को अचीव करते हुए नजर आया है। आज के लिए मेरा दूसरा Intraday स्टॉक था रैमको सीमेंट्स। इसके अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि मॉर्निंग में ही हम लोग को बहुत ही शानदार ब्रेकआउट देखने का मौका मिला था और ये भी अपने सारे टारगेट्स को बहुत ही सक्सेसफुली अचीव किया है। मेरा अगला Intraday स्टॉक था विप्रो। विप्रो के अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि बहुत ही सक्सेसफुली हमारे सारे टारगेट्स अचीव हुए हैं। मेरा अगला Intraday स्टॉक था अडानी पोर्ट, जिसके अंदर हम लोग को बहुत ही शानदार यहाँ पर ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला था लगभग 10 बजे के आसपास में, और उसके बाद पूरे मार्केट के अंदर हल्का सा कंसोलिडेशन होते हुए हम लोग को नजर आया, जिस कारण से इसके अंदर हम लोग को अपना टारगेट अचीव करने में हल्का सा टाइम लगा, लेकिन ये भी हमारे फर्स्ट टारगेट को बहुत ही सक्सेसफुली अचीव करते हुए नजर आया है लास्ट में। तो I hope इसके अंदर भी आप सभी लोगों ने प्रॉफिट जरूर जनरेट किया होगा। आज के लिए मेरा अगला Intraday स्टॉक था जेएसडब्ल्यू स्टील। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोगों ने सेलिंग साइड में अपने ट्रेड को प्लान किया था, लेकिन हम लोग को ब्रेकडाउन देखने का मौका नहीं मिला। लेकिन कल के वीडियो में मैंने आप लोग को बताया था कि 817 के ऊपर में आप लोग इसको बाई कर सकते हैं और उसके बाद आप लोग देख सकते हैं कि ये 825 के हाई को अचीव करते हुए नजर आया है। इसी के साथ मैंने आप लोगों को ये भी बताया था कि अगर स्टील सेक्टर में बाइंग स्ट्रेंथ हम लोग को देखने के लिए मिलता है तो आप लोग जिंदल स्टील के अंदर भी अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। यहाँ पर भी ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि बहुत ही शानदार हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिला और इसके अंदर भी पूरे दिन आज एक बहुत ही अच्छा मोमेंटम जनरेट होता हुआ नजर आया है। आज के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला Intraday स्टॉक था डोनियर। डोनियर के अंदर ट्रेडर्स मैंने आप लोगों को बताया था कि डबल वन टू के ऊपर में अगर ये सस्टेन करता है तो हम लोग इसके अंदर अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। हम लोग देख सकते हैं कि बहुत ही शानदार यहाँ पर हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिला था लगभग दस बज के पैंतालीस मिनट के आसपास में, और उसके बाद ये जाकर के हाई बनाते हुए नजर आया है डबल वन फोर का। तो जिन भी लोगों ने इसके अंदर कोई भी ट्रेड को इनिशिएट किया था आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मेरा अगला Intraday स्टॉक था त्रिवेणी। त्रिवेणी के अंदर ट्रेडर्स मैंने आप लोग कल ही बताया था कि अगर ये 360 के ऊपर में जाकर के सस्टेन करता है तो एक बहुत ही शानदार मोमेंटम हम लोग को देखने के लिए मिल सकता है, और हम लोग देख सकते हैं कि इसके अंदर बहुत ही शानदार यहाँ पर ब्रेकआउट मिला, फिर ये रीटेस्ट किया और फिर पूरे दिन इसके अंदर एक अच्छा खासा मोमेंटम जनरेट हुआ है और ये जाकर के आज हाई बनाया है 386 के अराउंड में। तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि त्रिवेणी के अंदर आप लोगों ने अपना प्रॉफिट कहां पर बुक किया है। आज के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला Intraday स्टॉक था इंडसइंड बैंक। इसके अंदर भी हम लोग देख सकते हैं कि बहुत ही शानदार हम लोग को ब्रेकआउट मिलते हुए नजर आया है और ये भी हमारे फर्स्ट टारगेट को बहुत ही सक्सेसफुली अचीव किया है। आज के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला Intraday स्टॉक था अपोलो टायर्स, जिसके अंदर हम लोग को बहुत ही सुंदर सा ब्रेकआउट डेफिनेटली देखने के लिए मिला था, लेकिन ये अपने इस ब्रेकआउट को सस्टेन नहीं कर पाया और ये जाकर के हमारे स्टॉप लॉस को हिट कर गया। इसी के साथ ट्रेडर्स आज पीएफसी के अंदर भी हमारा एक स्टॉप लॉस हिट हुआ है, क्योंकि इसके अंदर भी हम लोग को एक क्लोजिंग देखने के लिए मिल चुका था टू के नीचे में। तो आज ये भी हमारे लिए एक लूजिंग Intraday स्टॉक रहा है। आज के लिए मेरा आखिरी Intraday स्टॉक था एरोफ्लेक्स। एरोफ्लेक्स के अंदर ट्रेडर्स हम लोग को यहाँ पर बहुत ही सुंदर सा ब्रेकआउट देखने का मौका मिला था और उसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि जाकर के ये हाई बनाया है 159.95 के अराउंड में, जो कि हमारा फर्स्ट टारगेट था। तो अगर आप में से किसी ने इसके अंदर कोई भी ट्रेड इनिशिएट किया था तो मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो ट्रेडर्स आज लगभग आठ Intraday स्टॉक में हम लोगों ने टारगेट को सक्सेसफुली अचीव किया है और सिर्फ दो Intraday स्टॉक में हमारा आज स्टॉप लॉस हिट हुआ है। तो I hope आज का दिन आप सभी लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन बीता होगा। आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आप लोगों ने किन किन Intraday stocks के अंदर अपने ट्रेड को इनिशिएट किया था। I know कि बर्जर पेंट के अंदर बहुत सारे लोगों से ये जो मूव है वो मिस हो गया होगा, क्योंकि स्टार्टिंग से ही यहाँ पर बहुत ही शानदार रैली जनरेट हुआ था। तो कोई दिक्कत की बात नहीं है ट्रेडर्स, हम लोग हर एक Intraday मूव को कैप्चर भी नहीं कर सकते हैं। लेकिन ट्रेडर्स आप लोग रैमको सीमेंट्स के अंदर अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते थे, क्योंकि अगर हम लोग इसको फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर देखेंगे तो देख सकते हैं कि बहुत ही सुंदर सा हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिला। फिर ये बहुत ही अच्छी तरह से अपनी इसी ट्रेंड लाइन को रीटेस्ट किया, फिर यहाँ से हम लोग को अपना टारगेट अचीव हुआ। इसी तरह से विप्रो के अंदर भी ट्रेडर्स अगर आप लोग फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर एनालाइज कीजिएगा तो देख सकते हैं कि बहुत ही सुंदर सा हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिला था हायर वॉल्यूम के साथ में। उसके बाद यहाँ पर रीटेस्टिंग हुआ और उसके बाद ये अपने सारे टारगेट्स को अचीव करते हुए नजर आया है। सिमिलर टाइप ऑफ एक्शन आप लोगों को त्रिवेणी के अंदर भी देखने के लिए मिलेगा। त्रिवेणी के अंदर भी ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि फर्स्ट फाइव मिनट में नहीं, यहाँ पर हम लोग को सेकंड फाइव मिनट में बहुत ही सुंदर सा ब्रेकआउट देखने का मौका मिला था और इस ब्रेकआउट कैंडल के वॉल्यूम पर आप लोग देखिएगा तो ये अपने फर्स्ट फाइव मिनट के भी कैंडल के वॉल्यूम से बहुत ही ज्यादा था। उसके बाद यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरह से ये रीटेस्ट लिया और फिर इसके अंदर बहुत ही अच्छा खासा मोमेंटम जनरेट होता हुआ नजर आया है। सिमिलरली इंडसइंड बैंक के अंदर भी अगर हम लोग बात करें एंट्री का तो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में यहाँ पर भी हम लोग देख सकते हैं कि एक अच्छा खासा ब्रेकआउट हम लोग को देखने के लिए मिला था। फिर ये एग्जैक्टली वन फोर सिक्स जीरो को रीटेस्ट करने के लिए आया और फिर यहाँ से ये अपने फर्स्ट टारगेट को बहुत ही सक्सेसफुली अचीव किया है। तो I hope traders भले ही आप लोगों का बर्जर पेंट के अंदर ट्रेड मिस हुआ होगा, लेकिन आप लोगों ने इन सारे Intraday स्टॉक के अंदर बहुत ही बेहतरीन प्रॉफिट जरूर जनरेट किया होगा। साथ ही में ट्रेडर्स एक बात मैं आप लोगों से कहना चाहूंगा, वो है अपोलो टायर्स के ट्रेड को लेकर के। इसके अंदर भी अगर हम लोग फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर एनालाइज करेंगे तो देख सकते हैं कि बहुत ही शानदार ब्रेकआउट हम लोग को देखने के लिए मिला था। कैंडल का स्ट्रेंथ भी बहुत ही अच्छा था। उसके बाद ये अच्छी तरह से यहाँ पर रिस्पेक्ट भी दे रहा था, लेकिन फिर यहाँ से हम लोग को कंटिन्यूअस फॉल देखने के लिए मिला और ये जाकर के हमारे स्टॉप लॉस को हिट कर गया। अब जैसा कि ट्रेडर्स मैंने आप लोगों को कल के वीडियो में भी बताया कि अगर आप लोगों को लाइव ट्रेडिंग में कहीं पर भी दिक्कत होता है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं मेरे Instagram आईडी पर या फिर TELEGRAM CHANNEL पर, और मेंबर्स लोग व्हाट्सएप पर ही डायरेक्टली मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद आज कुछ लोगों का मैसेज आया अपोलो टायर्स में एसएल हिट होने के बाद कि अपोलो टायर्स को क्या सर हम लोग अभी भी होल्ड करके रख सकते हैं, स्टॉप लॉस हिट हो गया है लेकिन फिर भी मैंने स्टॉप लॉस को बुक नहीं किया है। तो ट्रेडर्स आप लोग को ये गलती नहीं करनी है, किसी भी ट्रेड में जैसे ही आप लोग का स्टॉप लॉस हिट होता है वैसे ही आप लोग उस ट्रेड से एग्जिट हो जाइए। इनफैक्ट आप लोग एसएल ऑर्डर को पहले से भी लगा करके रख सकते हैं ताकि आप लोग को उस टाइम पर कुछ भी करना नहीं पड़े और आप लोग खुद ब खुद उस ट्रेड से बाहर हो जाइएगा। कभी भी आप लोगों को मेरी तरफ से ऐसा सुनने के लिए नहीं मिलेगा कि हम लोगों को अपने स्टॉप लॉस को और भी बड़ा करना है या फिर कहीं और पर शिफ्ट करना है। हम लोग अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल भले ही करते हैं लॉस को रिड्यूस करने के लिए, लेकिन कभी भी स्टॉप लॉस को एक्सटेंड नहीं करते हैं। अब इतने सारे Intraday स्टॉक में टारगेट अचीव हो रहा है तो एक या दो Intraday स्टॉक में डेफिनेट है कि स्टॉप लॉस हिट होगा ही होगा, तो आप लोगों को उसको रिस्पेक्ट करना है, क्योंकि अगर आप लोग प्रॉपर स्टॉप लॉस को फॉलो करते हैं तो वो आप लोगों को और भी बड़ा लॉसेस से बचाता है। साथ ही में आप लोगों के फंड को क्लियर करता है ताकि आप लोग दूसरे ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। और हमेशा एक बात को याद रखिएगा कि हम लोगों को हमेशा अपने लॉसेस को कम रखना है और प्रॉफिट को रन करना है, तभी आप लोग एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन पाइएगा। तो ओवरऑल बात करें ट्रेडर्स आज के लिए तो आठ Intraday स्टॉक में हमारा टारगेट अचीव हुआ है, सिर्फ दो Intraday स्टॉक में हम लोगों का स्टॉप लॉस हिट हुआ है। तो I hope आप सभी लोगों को मेरी एनालिसिस के साथ साथ जो एक्यूरेसी है वो पसंद आ रही होगी। तो मैं चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही में ट्रेडर्स अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आप लोगों से इस तरह के बेहतरीन वीडियोज मिस ना हो पाए। इसके साथ साथ अगर आप लोग चाहें तो फ्री TELEGRAM CHANNEL को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर भी मैं आप लोगों के साथ कभी-कभी live intraday अपडेट्स साथ ही मैं live intraday chart analysis भी शेयर करता हूँ। आज भी मैंने अडानी पोर्ट के ऊपर में आप लोगों को अपडेट प्रोवाइड किया था कि किसी भी कैंडल में हम लोग को 846 के ऊपर में क्लोजिंग देखने के लिए मिलता है तो हम लोग उस ट्रेड से कॉस्ट टू कॉस्ट एग्जिट कर जाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी देखने के लिए नहीं मिला और ये हमारे टारगेट को सक्सेसफुली अचीव करते हुए नजर आया है। तो चलिए अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं उन स्टॉक्स को जिसे आप लोग कल के लिए अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं। तो कल के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला Intraday स्टॉक रहेगा मन्नापुरम, क्योंकि इसके अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को रिवर्सल कप और हैंडल पैटर्न क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। साथ ही में अगर आप लोग ध्यान से देखिएगा तो ये जो इसका नेकलाइन है वो भी इसके लिए बहुत ही ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है बहुत ही ज्यादा दिन से। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि ये पहले बहुत ही अच्छी तरह से सपोर्ट ले रहा था, फिर ब्रेकडाउन आने पर हम लोग को एक बहुत ही शानदार फॉलिंग प्रेशर क्रिएट होते हुए नजर आया और अब हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर एक अच्छे वॉल्यूम के साथ में बाइंग स्ट्रेंथ भी नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो एक अच्छा खासा Intraday मूव हम लोग इसके अंदर कैप्चर कर सकते हैं। कल के लिए मेरा दूसरा Intraday स्टॉक रहेगा हिंदुस्तान कॉपर। इसके अंदर भी ट्रेडर्स सिमिलर सी एनालिसिस है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि ये जो जोन मैंने ड्रॉ किया हुआ है ये भी इसके लिए बहुत ही क्रूशियल सपोर्ट का काम कर रहा था। फिर यहाँ पर ब्रेकडाउन हम लोग को देखने के लिए मिला और अब यहाँ पर हम लोग को हल्का सा रिवर्सल होते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर भी हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो एक अच्छा खासा Intraday मूव हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। कल के लिए मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा अशोक लीलैंड। अशोक लीलैंड के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है 15 मिनट के टाइम फ्रेम में। तो कल इसके अंदर हायर पॉसिबिलिटी है कि हम लोग को आइदर ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल सकता है। तो कल अगर ये अपनी इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है ट्रेडर्स तो आप लोग बाई साइड में अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। लेकिन अगर कल मार्केट के अंदर हल्का सा ही वीकनेस रहता है और ये नीचे में आकर के अपने सपोर्ट को ब्रेक करता है, यानी कि 179 के लेवल को ब्रेक कर देता है, तो फिर हम लोग को सेलिंग साइड में भी एक अच्छा खासा अपॉर्चुनिटी देखने के लिए मिल सकता है। मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा टाटा पावर। टाटा पावर के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को head and shoulder pattern create होते हुए नजर आ रहा है। हम लोग देख सकते हैं कि ये अपनी इस ट्रेंड लाइन पर बार बार सपोर्ट लेते हुए भी हम लोग को दिख रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपनी इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है, इसके नीचे सस्टेन करता है, तो एक अच्छा खासा Intraday फॉल हम लोग को इसके अंदर भी कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। कल के लिए मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा H D F C life. H D F C life के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है वो भी इसके लिए एज अ क्रूशियल सपोर्ट की तरह काम कर रहा है और आज का क्लोजिंग भी हम लोग देख सकते हैं कि इसी ट्रेंड लाइन के आसपास में हुआ है। साथ ही में ट्रेडर्स यहाँ पर हम लोग को एक बहुत ही खूबसूरत सा इनवर्स कप और हैंडल पैटर्न भी क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपनी इस नेकलाइन को ब्रेक करता है, इसके नीचे सस्टेन कर जाता है, तो एक अच्छा खासा Intraday फॉल हम लोग को एच डी एफ सी लाइफ के अंदर भी देखने के लिए मिल सकता है। वीडियो में ट्रेडर्स आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों को एक बार फिर से याद दिलाना चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही में चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी के साथ अगर आप लोग stockmarket न्यूज से अपडेटेड रहना चाहते हैं तो आप लोग चैनल की मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं और जितने भी लोग चैनल की मेंबरशिप को ज्वाइन करते हैं उन सभी लोगों को stockmarket न्यूज ग्रुप में जुड़ने का मौका मिलेगा, जहां पर पर्सनली मैं हर एक स्टॉक से जुड़े हुए न्यूज को शेयर करता हूं। वीडियो में ट्रेडर्स आगे बढ़ते हैं। कल के लिए एक बार फिर से हम लोग जे एस डब्ल्यू स्टील और रैमको सीमेंट्स को अपने रडार पर रखने वाले हैं, क्योंकि आज हम लोग देख सकते हैं कि रैमको सीमेंट्स के अंदर भी एक अच्छा खासा फॉलिंग प्रेशर क्रिएट हुआ है ब्रेकआउट आने के बाद में, और कहीं ना कहीं ये अपने सपोर्ट के आसपास में आकर के क्लोजिंग दिया है। तो ऐसे में कल अगर ये अपनी सपोर्ट को ब्रेक करता है, जहां पर हम लोग देख सकते हैं कि ऑलरेडी ये बहुत बार सपोर्ट ले चुका है, तो उस केस में हम लोग को एक अच्छा खासा Intraday फॉल इसके अंदर भी कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। इसी तरह से जे एस डब्ल्यू स्टील के अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि आज फिर से ये अपने इसी ट्रेंड लाइन के आसपास में आकर के क्लोजिंग दिया है। तो कल अगर ये अपनी इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तो फिर हम लोग सेम लेवल्स के साथ इसके अंदर भी अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। कल के लिए मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा चोला फिन। चोला फिन ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि अपने ऑल टाइम हाई के आसपास में आकर के आज क्लोजिंग दिया है। आज इस स्टॉक के अंदर बहुत ही शानदार रैली हम लोग को कंटिन्यू होते हुए नजर आया है, वो भी एक बहुत ही अच्छे वॉल्यूम के साथ में। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को हल्का सा फ्लैट ओपनिंग देखने के लिए मिलता है और ये अपने इस ऑल टाइम हाई को ब्रेक करता है तो एक अच्छा खासा मोमेंटम हम लोग को चोला फिन के अंदर भी कैच करने के लिए मिल सकता है। लेकिन ट्रेडर्स एक बात को जरूर आप लोग ध्यान में रखिए कि अगर बहुत ही ज्यादा गैप अप ओपनिंग देखने के लिए मिलता है तो उस केस में आप लोग इसको इग्नोर कर सकते हैं, या फिर गैप अप ओपनिंग के बाद जब ये फिर से अपने इसी लेवल को रीटेस्ट करने के लिए आएगा और फिर यहाँ पर आप लोगों को कोई भी कंफर्मेशन कैंडल बनते हुए नजर आएगा फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में, तो उसके बाद आप लोग अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। कल के लिए मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा H C L take. H C L take के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न के साथ साथ एक रेक्टेंगुलर पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा है, जिसके बीच में ये खुद को बहुत ही अच्छी तरह से कंसोलिडेट कर रहा है। आज लास्ट के Intraday सेशन में हम लोग देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छे वॉल्यूम के साथ में यहाँ पर हल्का सा बाइंग स्ट्रेंथ हम लोग को देखने के लिए मिला है। तो इसीलिए कल अगर ये अपनी इस रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक करता है, इसके ऊपर सस्टेन कर जाता है, तो एक अच्छा खासा Intraday मूव हम लोग को एच सी एल टेक के अंदर भी कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। कल के लिए ट्रेडर्स।
मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा हैवेल्स। आप लोग देख सकते हैं कि हैवेल्स कंटिन्यूअसली अपने इसी ट्रेंड लाइन पर सपोर्ट लेते हुए हम लोग को एक अपसाइड का मोमेंटम जनरेट करके दे रहा है। पिछले एक महीने से हम लोग देख सकते हैं कि ये अपने इस ट्रेंड लाइन को बहुत ही अच्छी तरह से रिस्पेक्ट दे रहा है। तो ऐसे में कल अगर मार्केट के अंदर वीकनेस रहता है और हैवेल्स अपने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देता है तो एक बहुत ही सुंदर सा फॉल हम लोग को इसके अंदर भी कैच करने के लिए मिल सकता है। तो इसीलिए ट्रेडर्स आप लोग हैवेल्स को जरूर अपने रडार पर रखिएगा। हालांकि इसके अंदर ट्रेड मिलने का जो प्रोबेबिलिटी है वो हल्का सा कम है, लेकिन अगर ट्रेड जनरेट होगा तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा फॉल हम लोग को देखने के लिए मिल सकता है। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा आखिरी Intraday स्टॉक रहेगा हिंदुस्तान यूनिलीवर। हिंदुस्तान यूनिलीवर के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि वन डे के टाइम फ्रेम में एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को कप और हैंडल पैटर्न क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। अगर हम लोग चार्ट को थोड़ा सा जूम आउट करेंगे तो यहाँ पर भी देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को कप और हैंडल पैटर्न क्रिएट होते हुए दिख रहा है। कल इसके अंदर बहुत ही स्ट्रॉन्ग फॉलिंग प्रेशर हम लोग को क्रिएट होते हुए नजर आया था और आज ये पूरे दिन खुद को कंसोलिडेट किया है, वो भी अपने सपोर्ट के आसपास में ही। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकडाउन देखने का मौका मिलता है तो एक अच्छा खासा Intraday फॉल हम लोग को इसके अंदर भी कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। तो इसीलिए ट्रेडर्स आप लोग कल के लिए इसे भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा। तो कल के लिए ट्रेडर्स आप लोग इन सारे Intraday stocks को अपने रडार पर रख सकते हैं। और ट्रेडर्स बहुत ही ज्यादा मेहनत लगती है आप लोगों के लिए इतने बेहतरीन Intraday stocks को खोजने के लिए, तो इसीलिए मैं चाहूंगा कि आप लोग इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा और साथ ही में नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों को मेरी एनालिसिस कैसी लगती है। धन्यवाद।